Hello friends, good morning. आज के इस वीडियो में बात करते हैं ऐसी समस्या जिसमें बच्चियों को, महिलाओं को या फिर एडल्ट लेडीज़ को हमेशा थकान सी लगी रहती है। टायर्ड ऑलवेज, हमेशा थकान सी लगी रहती है। उसका कारण क्या है और कौन कौन से लक्षण के बेसिस पर मेडिसिन को सेलेक्ट की जाती है और उस मेडिसिन को कैसे यूज़ किया जाए, पूरी बात समझते हैं। तो देखिए, टॉपिक यही लिखा है, टायर्ड ऑल टाइम, यानी हमेशा थकान लगी रहती है। सोते समय, जगते समय कुछ भी ना करें तो भी थकान लगी रहती है, यानी वीकनेस बहुत ज़्यादा है। तो कारण क्या है? तो देखिए, वीकनेस के कई कारण हो सकते हैं। उसमें से सबसे प्रमुख कारण क्या है कि ब्लड की कमी, यानी एनीमिया। अब देखिए, अगर एनीमिया है यानी ब्लड है में अगर हीमोग्लोबिन कम हुआ, ब्लड में हीमोग्लोबिन कम हुआ तो ऑक्सीजन कम ट्रांसपोर्ट करेगा, ऑक्सीजन कम ट्रांसपोर्ट होगा। और अगर ऑक्सीजन कम ट्रांसपोर्ट होगा तो कम ए टी पी बनेगी। ए टी पी मतलब ऊर्जा। तो मोटे तरीके से यूं समझ लीजिए कि ब्लड में हीमोग्लोबिन की कमी है तो एनीमिया है। अगर हीमोग्लोबिन कम है तो ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट नहीं होगा, यानी पूरी कोशिकाओं को जितनी जरूरत है ऑक्सीजन की उतनी ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी, तो ए टी पी यानी ऊर्जा कम बनेगी। जब ऊर्जा कम बनेगी तो क्या होगा? वीकनेस होगा। यानी एनीमिया और वीकनेस एक दूसरे से जुड़ी हुई समस्याएं हैं। तो एनीमिया, वीकनेस, और अगर शरीर में एनर्जी नहीं है तो कंफ्यूज्ड फीलिंग। कंफ्यूज्ड फीलिंग मतलब किसी भी काम को करने में कॉन्फिडेंस नहीं आता क्योंकि एनर्जी नहीं है, तो इस तरह से कंफ्यूजन लगा रहता है कि करें ना करें, करेंगे तो असफल ना हो जाएं, सफल होंगे कि नहीं होंगे। तो इन सब अव्यवस्थाओं की वजह से कैसा होता है? कंफ्यूज्ड फीलिंग, यानी एनीमिया, वीकनेस और कंफ्यूज्ड फीलिंग, शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी होने से ये सब सिम्टम्स आते हैं। और इस एनीमिया वीकनेस को इन्हेंस कौन कर देगा? खराब पाचन। और खराब पाचन में देखिए लिखा है लीस्ट फूड काज डिस्ट्रेस, यानी थोड़ा सा खा लेने के बाद पेट में डिस्ट्रेस होने लगती है, तनाव, दिक्कत महसूस होने लगती है। क्यों महसूस होती है? इसलिए कि पाचन ठीक से नहीं होगा। तो देखिए, लीस्ट फूड काज डिस्ट्रेस और डिस्पेप्सिया, यानी खराब पाचन है। अब खराब पाचन होगा तो सीधी सी बात है कॉन्स्टिपेशन होगा, स्टूल हार्ड होगा। यानी देखिए, एक समस्या दूसरे समस्या से जुड़ी हुई है और उसी समस्या को इन्हेंस कर रही है ना। यानी लीस्ट फूड, अगर थोड़ा सा फूड से डिस्पेप्सिया हो जा रहा है, पाचन नहीं हो रहा है, तभी तो एनीमिया वीकनेस होगा।
और एनीमिया और वीकनेस अगर हुआ, किसी को भी एनीमिया और वीकनेस की वजह से ल्यूकोरिया हो रही है तो भी शरीर कमजोर होगी, और शरीर अगर कमजोर होगी तो संभावना बनती है क्या होने की, प्रोलैप्सस होने की। शरीर कमजोर होगा, वीकनेस होगी तो प्रोलैप्सस हो सकता है। और प्रोफ्यूज मेंसेस, मेंसेस प्रोफ्यूज होंगे यानी अधिक मात्रा में मेंसेस होगा। तो देखिए इधर एक दिक्कत क्या है कि शरीर में ब्लड कम है, और दूसरी दिक्कत कि पीरियड में मेंसेस ज्यादा आ रहे हैं, तो मेंसेस ज्यादा आ रहे हैं तो और हीमोग्लोबिन कम होगा। भाई एनीमिया है, ऑलरेडी हीमोग्लोबिन कम है, और यहाँ पे ज्यादा फ्लो करेगा, प्रोफ्यूज फ्लो होगा तो दिक्कत और बढ़ेगी, और दिक्कत और बढ़ेगी तो यहाँ पे जो वीकनेस है और आएगा। तो यहाँ पे जो ल्यूकोरिया है ना, इस वजह से है कि एनीमिया और वीकनेस की वजह से, कमजोरी की वजह से कुछ एक्सर्शन कर लेते हैं, कुछ मेहनत वाला काम कर लेते हैं तो ल्यूकोरिया और ज्यादा हो जाता है। तो प्रोफ्यूज मेंसेस भी इनहेंस कर रहा है। और हैबिचुअल टेंडेंसी टू एबार्शन, अब आप समझ सकते हैं कि शरीर कमजोर है और हीमोग्लोबिन भी कम है, ल्यूकोरिया भी हो रहा है, उसमें अगर कंसीव हो गया, प्रेगनेंसी हो गई, तो टेंडेंसी बनती है हैबिचुअल एबार्शन की। तो हैबिचुअल एबार्शन की टेंडेंसी है और हमेशा लगा रहता है कि यूट्रस सीम हैवी, यानी जो यूट्रस है, जो पेड़ू है, वहां पे भारीपन लगा रहता है। तो अगर ये सब समस्याएं आती हैं तो बेहतरीन दवा है होम्योपैथी में, आप उसको यूज करेंगे और आपको इन समस्याओं से जरूर निजात मिलेगा। तो एक बार फिर से रिव्यू करते हैं। देखिए एनीमिया है, वीकनेस, कमजोरी होगी, तो इस तरह से कंफ्यूज फीलिंग का सेंसेशन आएगा। और ये एनीमिया, वीकनेस, कंफ्यूज फीलिंग इस वजह से है कि आपका जो पाचन है वो ठीक से नहीं हो पा रहा है, कॉन्स्टिपेशन है, और थोड़ा सा भी खाते हैं तो पेट भर जाता है, गैस बन जाती है, डिस्ट्रेस पेट में होता है, और इस वजह से ये सब समस्याएं सपोर्ट में बढ़ जाती हैं। तो ल्यूकोरिया मेहनत करने पर, एक्सर्शन करने पर ज़्यादा हो जाती हो, और वीकनेस है, शरीर कमजोर है, फिजिकली फिट नहीं है, तो प्रोलैप्सस हो सकता है, जो गर्भाशय है वो बाहर आ सकता है। और प्रोफ्यूज मेंसेस, खूब ज़्यादा मेंसेस होता है, यानी एक तरफ तो ब्लड कम है और दूसरी तरफ और ज़्यादा फ्लो हो रहा है। इसी को बोलते हैं गरीबी में आटा गीला होना, यानी एक तरफ से शरीर में पहले से हीमोग्लोबिन कम है और दूसरा इधर प्रोफ्यूज हो रहा है, खूब ज़्यादा मात्रा में हो रहा है। और habitual tendency to abortion, abortion की टेंडेंसी है क्योंकि शरीर कमजोर है और यूट्रस में हैवीपन लगता है। तो अगर इन सब इंडिकेशन में से दो चार इंडिकेशन अगर आपसे मैच करते हैं तो आपके लिए दवा होगी अल्टेरिस फेरिनोसा। होम्योपैथी की बेस्ट मेडिसिन है, आप किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से ले लें। और उस मेडिसिन का नाम है अल्टेरिस फेरिनोसा। अल्टेरिस फेरिनोसा, इसका बीस बूंद हाफ कप पानी में घोल के तीन बार लीजिए, सुबह, मॉर्निंग, नून और इवनिंग। तो जितने भी सिम्टम्स लिखे हैं इसमें से तीन से चार सिम्टम्स अगर मिले हैं तब आप यूज करें, और उससे ज़्यादा मिलते हैं तो और बेहतर है। तो अल्टेरिस फेरिनोसा आपको इन सब समस्याओं से, और ख़ास बात टायर्ड ऑलवेज यानी हमेशा जो थकान सी लगी रहती है, इससे निजात मिलेगी। तो बात समझ में आई तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, फ्रेंड्स को भी शेयर कर दें, और चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर दें। नीचे रेड कलर के बटन दिख रही है, उसको दबा के काला कर दीजिए, सब्सक्राइब हो जाएगा, नया नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो इस तरह से आपने पूरा वीडियो देखा, thank you.